नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel Mohali builders में। मैं विवेक वर्मा आज आपके लिए लाया हूं डबल स्टोरी कोठी फेसिंग पार्क। दोस्तों ये देख सकते हैं, ये बहुत ही बड़ा पार्क है दोस्तों। यहाँ पे अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आप तक रोज़ नई हमारी वीडियोस पहुंचते रहे। दोस्तों अभी हम खड़े हैं एरोसिटी सी ब्लॉक के अंदर, जो कि इंटरनेशनल एयरपोर्ट मोहाली के बिल्कुल पास है। ये देख सकते हैं बहुत ही बड़ा पार्क है यहाँ पे। दोस्तों हमारी कोशिश रहती है आप तक लाइव वीडियोस लेके आने की। दोस्तों आसपास देख सकते हैं सब कोठियाँ बन चुकी हैं, पूरी वसो है दोस्तों। पार्किंग की भी कोई इशू नहीं है, आप देख सकते हैं गाड़ियाँ खड़ी हैं यहाँ पे, पार्किंग में भी कोई इशू नहीं है। एरोसिटी सी ब्लॉक के अंदर ये कोठी है, single line double side open कोठी है दोस्तों। ये देखिए, ये इसका फ्रंट एलिवेशन है दोस्तों। ये डबल स्टोरी बनी हुई है, एक फ्लोर आपका और बन जाता है सामने। यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी खुली सड़कें हैं। ये सामने ग्रीन गार्डन बना हुआ है दोस्तों। फ्रंट एलिवेशन दोबारा दिखाना चाहूँगा। सामने बी रोड है दोस्तों, वहाँ से डायरेक्ट एंट्री है। जो एयरपोर्ट रोड से बी रोड आ रही है उससे डायरेक्ट एंट्री के ऊपर ये कोठी है। ये ग्रीन गार्डन जिसकी मैं बात कर रहा था, यहाँ पे आप पार्क बना सकते हैं अपना। ये रैंप आप देख रहे हैं, एक गाड़ी आपकी यहाँ लग जाती है दोस्तों। पूरी टाइलिंग हो रखी है ऊपर तक, फ्रंट पे टाइलिंग है। ये आयरन का हैवी गेट लगा हुआ है, हैवी लॉक इसके अंदर लगा हुआ है दोस्तों। ये रैंप आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपकी एक गाड़ी खड़ी हो जाती है, एक गाड़ी सामने खड़ी हो जाती है, सामने पार्क आ गया दोस्तों। एक गाड़ी छोटी आप अंदर भी लगा सकते हैं। ये देखिए, एक गाड़ी यहाँ आ जाती है, नीचे इन्वर्टर रखने का पॉइंट है स्टेयर्स के नीचे, अच्छा यूटिलाइज किया हुआ है स्पेस को। आपके टू व्हीलर्स यहाँ पार्क हो जाते हैं दोस्तों। अंडरग्राउंड वाटर स्टोरेज टैंक यहाँ पे बना हुआ है। एट फीट के स्टैंडर्ड डोर्स हैं, फ्रंट के अंदर भी टाइल्स लगी हुई हैं। ये एट फीट के स्टैंडर्ड डोर्स आप देख सकते हैं। काफ़ी स्पेशियस कोठी है। ये पहला बेडरूम आ गया दोस्तों, इसके साथ अटैच वॉशरूम है। ये आप देख सकते हैं, ये कबर्ड्स यहाँ पे बने हुए हैं। ये वॉशरूम आप देख सकते हैं, यहाँ पे सेरा की फिटिंग लगी हुई है सारे वॉशरूम्स के अंदर। काफ़ी स्पेशियस वॉशरूम्स हैं। Aerocity C block main block है दोस्तों एरोसिटी का। इसके पीछे I T C T sixty six बैठा है, वहाँ पे भी प्लॉट्स मिल जाएंगे। जहाँ पे अभी आप न्यूज़पेपर्स में भी देख रहे होंगे, एयरपोर्ट रोड जो मोहाली से आ रही है वो भी एक और रोड पास हो गई है, जिसका काम सितंबर में शुरू हो जाएगा दोस्तों। ये पैनल आप देख सकते हैं, एल ई डी पैनल्स यहाँ पे बने हुए हैं।
मार्बल यहाँ पे लगा हुआ है फ्लोर के ऊपर, फॉल सीलिंग कंप्लीटेड है, Ready To Move कोठी है दोस्तों। ये आपका ड्राइंग रूम आ गया, एक एंट्री यहाँ से भी है, फॉल सीलिंग कंप्लीटेड है दोस्तों, आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपका एल शेप का सोफा लग जाता है। एट फीट के स्टैंडर्ड डोर्स हैं यहाँ पे, डबल जाली वाला दरवाजा लगा हुआ है दोस्तों। वो आपका सेकंड बेडरूम है। ये आपकी किचन आ गई, ओपन किचन है, मॉडुलर बनी हुई है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं मॉडुलर किचन है, चिमनी इसमें लगी हुई है दोस्तों, सेरा की फिटिंग्स हैं, मिक्सचर टैप्स लगी हुई हैं। पीछे की अगर हम बात करें तो पीछे कोर्टयार्ड भी है दोस्तों, single line two side open कोठी है दोस्तों। ये देख सकते हैं, ये सारा एरिया है पीछे का, वो वॉश एरिया आ गया दोस्तों। ऊपर मोमटी भी बनी हुई है। ये पीछे आप देख रहे हैं तो तीन सौ गज की कोठियां हैं I T sixty sixty six बेटा में। यहाँ पे भी एट फीट के सारे स्टैंडर्ड डोर्स लगे हैं, सबके साथ डबल जाली वाले दरवाजे लगे हुए हैं। ये आपका ड्राइंग रूम आ गया, फिर से दिखा रहा हूँ दोस्तों। ये आपका फर्स्ट बेडरूम आ गया। मेन एंट्रेंस से दोनों तरफ से एंट्रेंस है दोस्तों। अगर आप इसको रेंट आउट भी करना चाहो एक सिंगल बेडरूम वॉशरूम रूम को, वो भी कर सकते हैं। ये आपका सेकंड बेडरूम आ गया दोस्तों, ये भी अटैच वॉशरूम के साथ है। इसके अंदर भी आप देख सकते हैं कबर्ड्स बनी हुई हैं, स्लाइडिंग डोर्स हैं, फॉल सीलिंग कंप्लीटेड है। काफ़ी स्पेशियस वॉशरूम है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं, काफ़ी स्पेशियस वॉशरूम्स है इस कोठी के। एक सौ पच्चीस गज की कोठी है, साढ़े बाईस बाई पचास का साइज है, ये आप देख सकते हैं। इससे भी इससे भी पीछे वाले कोर्टयार्ड में एंट्री है दोस्तों। हमारी कोशिश रहती है आपके लिए नई नई वीडियोस रोज़ लेके आने की दोस्तों। यहाँ पे हमारे पास प्लॉट्स भी अवेलेबल हैं, सौ गज, एक सौ पच्चीस गज, डेढ़ सौ गज, दो सौ गज, ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, सारी प्लॉटिंग अवेलेबल है दोस्तों। ये आप देख सकते हैं, दोबारा से दिखा रहा हूँ एक बार बेडरूम आपको। टू बेडरूम्स नीचे हैं, टू ही बेडरूम्स ऊपर बने हुए हैं दोस्तों। डबल मोल्डिंग की स्टेयर्स हैं। अब हम ऊपर चल रहे हैं फर्स्ट फ्लोर पे, आप देख सकते हैं ये डबल मोल्डिंग की स्टेयर्स है। ये आगे का नज़ारा, ये ऊपर जा रहा है दोस्तों। यहाँ पे ऊपर भी आप एक और फ्लोर बना सकते हैं टेरेस के ऊपर। एमिटी यूनिवर्सिटी यहाँ पे आ चुकी है दोस्तों, इन्फोसिस आ चुका है, H D F C bank आ चुका है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं एट फीट के स्टैंडर्ड डोर्स हैं, एल ई डी पैनल बना हुआ है, फॉल सीलिंग कंप्लीटेड है। पलाक्षा यूनिवर्सिटी भी यहाँ पे आ चुकी है, इंडस्ट्रियल जोन यहाँ पे आ चुका है दोस्तों। ये आप देख सकते हैं काफ़ी स्पेशियस थर्ड बेडरूम का थर्ड वॉशरूम विद कबर्ड्स बनी हुई हैं।
दोनों फ्लोर्स पे दो दो बेडरूम हैं, दो वॉशरूम अटैच्ड हैं दोस्तों। पूरा सेट कंप्लीटेड है। ये एल ई डी पैनल आप देख सकते हैं। ये ड्राइंग रूम आप देख सकते हैं दोस्तों, ये भी काफ़ी स्पेशियस ड्राइंग रूम है। यहाँ पे एल ई डी पैनल भी बना हुआ है ऊपर, फॉल सीलिंग कंप्लीटेड है। यहाँ पे भी आपका एल शेप का सोफ़ा लग सकता है दोस्तों। यहाँ आपका डाइनिंग टेबल आ जाएगा। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं नीचे ब्राउन कलर का कॉन्ट्रास्ट था, यहाँ पे ग्रे एंड वाइट का कंट्रास्ट दिया हुआ है। ये फोर्थ बेडरूम है इसका दोस्तों। एट फीट के स्टैंडर्ड डोर्स हैं, सब लॉक के साथ हैं दोस्तों। हमारी कोशिश रहती है आप तक नई नई वीडियोस रोज़ लेके आने की। ये आप देख सकते हैं काफ़ी स्पेशियस कोठी है दोस्तों। साढ़े बाईस बाई पचास का इसका साइज़ है। सिंगल लाइन की कोठी है, सामने पार्क है। बाकी की जानकारी के लिए आप मेरे कॉल कर सकते हैं। मेरा नंबर है eight five five three seven seven zero seven seven zero nine eight seven seven two two six zero five zero. अगर हम इसके पीछे बालकोनी की बात करें तो इसके पीछे बालकोनी भी काफ़ी बड़ी बनी हुई है दोस्तों। यहाँ पे भी मिक्सचर टैप्स लगी हुई हैं। बालकनी का व्यू भी आप देख सकते हैं। अगर अभी तक भी आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। धन्यवाद।